Hello everyone, welcome back to Sugar and Salt with Richa. तो आज हम बनाने वाले हैं white forest pastry, बिल्कुल मार्केट स्टाइल में, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यम्मी और बहुत ही इजी तरीके से, जिसमें ना तो हम कोई बेकिंग करने वाले हैं, ना ही कोई अवन की ज़रूरत है, ना ही कोई कुकर, ना ही कोई कढ़ाई। तो फिर कैसे बनेगी ये रेसिपी, चलिए फिर फटाफट से चेक करते हैं और स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं एक बोल लूँगी, इसमें मैं ले रही हूँ आधा कप whipping cream. ये बिल्कुल चिल्ड whipping cream है और इसको मैं बीट करूँगी लगभग पाँच से सात मिनट, जब तक इसके स्टिफ पीक्स ना आ जाए। बिल्कुल ये गाढ़ी हो जाएगी, बिल्कुल डबल साइज़ हो जाएगी। ये देखिए कुछ इस टाइप से हो जाएगी ये। और आप चेक करेंगे, देखिए बिल्कुल स्टिफ पीक आ चुके हैं इसके। तो ये हमें ऐसे ही चाहिए। इसके बाद मैं इसमें डाल दूँगी तीन से चार बूंद वनीला एसेंस की और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी एक बार। ये देखिए तो हमारी क्रीम एकदम रेडी है। अब इसको मैं ढककर फ्रिज में रख दूँगी जब तक मैं बाकी तैयारी कर रही हूँ। और बस यहाँ पर मैं ले रही हूँ मोर्डे का वाइट चॉकलेट कंपाउंड, चाहे तो कोई भी चॉकलेट ले सकते हैं। और इसको मैं कद्दूकस से नॉर्मल ऐसे ग्रेट कर लूँगी। ये देखिए कुछ इस टाइप से हम इसको अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। ये मैंने तैयार कर ली है। और बाकी बची हुई चॉकलेट से मैं यहाँ चॉकलेट शेविंग्स बना रही हूँ। नॉर्मल कोई भी नाइफ़ जो आप घर में यूज़ करते हैं उससे ऐसे आप कट करेंगे, ये देखिए, तो आपकी चॉकलेट शेविंग्स तैयार हो जाएंगी। तो बस बाकी सब मैंने तैयार कर लिया है, चॉकलेट शेविंग्स और ग्रेटेड चॉकलेट भी। ये देखिए, और इसी के साथ अब मैं शुगर सिरप भी रेडी कर लिया है। दो चम्मच पिसी हुई चीनी में थोड़ा सा पानी डाल के मैंने ऐसे घोल तैयार किया है। तो अब आती है बारी जिससे हम अपना केक का बेस बनाने वाले हैं। जी हाँ, मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ वाइट ब्रेड, सैंडविच ब्रेड है ये नॉर्मल। और अब मैं इनको क्या करूँगी, इनकी साइड्स को अच्छे से कट कर लूँगी। ये देखिए जो हार्ड वाला पार्ट होता है वो हम निकाल देंगे एक एक करके। और ये देखिए मैंने सारे ब्रेड्स के अपने कट कर लिए हैं साइड्स। तो बस अब हम तैयार करते हैं अपना केक pastry. तो यहाँ पर मैं एक बोर्ड लूँगी नॉर्मल, उसमें थोड़ा सा whipping cream लगा दूंगी और फर्स्ट ब्रेड को ऐसे इस पे ऊपर प्लेस कर दूंगी। उसके बाद इसमें डालेंगे शुगर सिरप जो हमने बना के रखा था, अच्छे से इस ब्रेड को एब्जॉर्ब करा देंगे। ये देखिए, उसके बाद डालेंगे इसमें क्रीम और अच्छे से इसको फैला देंगे चारों कोनों में, मतलब पूरे ब्रेड पे अच्छे से कवर कर देंगे। ये देखिए, उसके बाद सेम अब हम दूसरी लेयर रखेंगे ब्रेड की। ये देखिए अच्छे से प्रेस करेंगे हल्का सा। उसके बाद फिर इसको शुगर सिरप में सोक करेंगे अच्छे से, फिर से क्रीम लगाएंगे, फिर से क्रीम को स्मूथ करेंगे। तो इसी प्रोसेस से करके आप अच्छे से चारों ब्रेड को लगा लीजिए। अब देखिए मैंने चारों ब्रेड लगा ली है, ऊपर से थोड़ा स्मूथ कर लेती हूँ मैं इसको नाइफ़ की हेल्प से। और उसके बाद जो क्रीम है उसको हम साइड्स में भी अच्छे से कवर कर देंगे ताकि पूरा केक अच्छे से कवर हो जाए। ये देखिए तो पूरा अच्छे से कवर हो चुका है, आप देख सकते हैं मैंने चारों तरफ से अच्छे से कवर कर लिया है। अब बारी आती है चॉकलेट्स की। तो जो चॉकलेट ग्रेटेड है वो मैं पूरे साइड्स में कवर कर दूंगी। ये देखिए अच्छे से हल्के हल्के हाथ से प्रेस करते हुए उसको चारों साइड्स में लगा लेंगे। ये देखिए, और बस इसके टॉप पार्ट को हम कवर कर देंगे चॉकलेट शेविंग से।
पूरे में अच्छे से चारों तरफ़ फैला देंगे इसको। तो हमारा केक pastry पूरा कवर हो चुका है। अब मैं इसको यहाँ पर चार पीसेस में कट करूँगी। आप चाहें तो दो पीसेस में भी कट कर सकते हैं। और ये देखिए कितना स्मूथली कट रहा है तो आप समझ सकते हैं कितना अच्छा टेक्सचर आया है अंदर से। ब्रेड बहुत अच्छे से you know absorb किया है शुगर सिरप और बहुत अच्छा टेक्सचर आता है, खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अब यहाँ पर मैंने एक पाइपिंग बैग लिया, उसमें एक नोज़ल लगा के ऐसे चार फ्लावर्स बना दिए सिंपल। अब आती है बारी चेरीज़ की, ये देखिए मैंने चेरी भी लगा ली है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी white forest pastry बन के तैयार है। मतलब कोई खाएगा तो कह नहीं सकेगा कि ये आपने ब्रेड से बनाई है। और अंदर से मैं आपको कट करके दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट बनी है। ये देखिए बहुत ही स्पॉन्जी और बहुत ही सॉफ्ट, बिल्कुल मेल्ट इन your mouth. फिर देरी किस बात की, फटाफट जाइए और ट्राई कीजिए इस रेसिपी को। और वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। चलिए फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए thanks for watching, bye bye.